The remedy that we are going to discuss today is FERRUM METALLICUM. FERRUM METALLICUM जो रेमेडी है, ये FERRUM METALLICUM आप समझ सकते हो that ferrum metal is iron, ठीक है। तो ये एक एलिमेंट से बनाई जाती है। कैसे पर्सन्स को हम ये प्रेस्क्राइब करते हैं, तो ज्यादातर ऐसे पर्सन जो कि सैंग्विन टेम्परामेंट के होते हैं, मतलब full of blood, pettish, quarrelsome, मतलब पर्सन जो होता है वो बहुत ज्यादा मतलब क्वेरलसम होता है, लोगों से उसकी लड़ाई हो जाती है, डिस्प्यूटेटिव, इजिली एक्साइटेड, मतलब बहुत जल्दी एक्साइटेड हो जाता है किसी भी बात को लेकर, एंड थोड़े से भी कॉन्ट्रडिक्शन से उसको गुस्सा आ जाता है, ठीक है। एमिलियोरेटेड बाय मेंटल एक्सर्शन, इसकी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उसमें मेंटल एक्सर्शन से इसकी प्रॉब्लम में आराम मिलता है, ठीक है। इरिटेबिलिटी, देखिए ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है FERRUM METALLICUM का, that even crackling of paper की नॉइज भी पर्सन को परेशान कर सकती है, चिड़चिड़ा बना सकती है, इतना ज्यादा इरिटेबल होता है ये पर्सन, ठीक है। Women who are weak, delicate, chlorotic yet have a fiery red face, ठीक है। तो ऐसी कोई फीमेल है जो बहुत ज्यादा वीक है, क्लोरोटिक है, मतलब एनीमिक है, डेलिकेट है, लेकिन उसका चेहरा फिर भी बिल्कुल रेड रेड है, फ्लश्ड रेड है, क्योंकि यहाँ पर सैंग्विन टेम्परामेंट देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो हम इस रेमेडी को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। Extreme paleness of the face, lips and mucous membrane which becomes red and flushed on the least pain, emotion और एक्सर्शन, ठीक है। तो इनके जो, इनका जो फेस होता है, लिप्स या फिर म्यूकस मेम्ब्रेन, वो बहुत ज्यादा पेल होते हैं, ठीक है। बिकॉज हमने देखा क्लोरोटिक है पर्सन, तो उसका जो फेस है वो अनीमिक होगा लॉस ऑफ ब्लड की वजह से, बट अगर थोड़ा सा भी एक्सर्शन करेगा वो पर्सन तो तुरंत ब्लशिंग अपीयर हो जाती है या फिर उसका चेहरा तुरंत रेड हो जाता है, फ्लश्ड रेड, ठीक है। ब्लशिंग की प्रॉब्लम मिलती है या फिर आप कहो कि इस पर्सन के फेस रेड रेड हो जाना, दैट इज ब्लशिंग, ठीक है। एरेथेटिक क्लोरोसिस, ये भी एक टाइप की क्या है, रेडनेस के साथ, अगर एनीमिया के साथ साथ रेडनेस है चेहरे पे जो कि वर्स हो जाती है विंटर सीजन में, तो ये देखने को मिलती है, ठीक है। यहाँ पर रेड पार्ट्स बिकम व्हाइट, ठीक है, जैसे कि फेस, लिप्स, टंग और म्यूकस मेम्ब्रेन। अब हम आ जाते हैं इसके वर्टाइगो की सेंसेशन पर। तो वर्टाइगो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या मेंशन किया गया है, दैट पर्सन जो है इसको जब भी अगर फ्लोइंग वाटर को देखता है तो इसको बैलेंसिंग सेंसेशन या फिर वर्टाइगो, इसको चक्कर आता है, तो जब ये वाटर को देखेगा, फ्लोइंग वाटर को, तो उसको चक्कर आता है, वर्टाइगो की प्रॉब्लम होती है, ठीक है, या फिर when walking over the water, even if वो ब्रिज भी क्रॉस करेगा तो भी इसको वर्टाइगो की प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। हेडेक कैसा मिलेगा, देखिए कोई भी पर्सन है, आप फेरम मेट को ऐसे समझिए दैट एक पर्सन है वो बिल्कुल मतलब उसमें क्या है कि वो एनीमिक है तो वो बहुत ज्यादा वीक है, तो कोई भी काम करेगा, इवन वो लेटा रहेगा तो भी उसके सर में हैमरिंग, बीटिंग, पल्सेटिंग टाइप का हेडेक मिलेगा, जिसकी वजह से पर्सन को लेटे रहना पड़ता है, ठीक है, उसको कुछ भी खाने पीने का मन नहीं करता, ठीक है, फॉर टू, थ्री और फोर डेज, इवन टू और थ्री वीक्स, ठीक है। मेंसेस इसके अर्ली, प्रोफ्यूज और लॉन्ग लास्टिंग होते हैं विद फायरी रेड फेस, ठीक है। इनको रिंगिंग सुनाई देती है ईयर्स में और इनके मेंसेस का फ्लो पेल होता है, वाटरी होता है और डेबिलिटेटिंग होता है, ठीक है। मतलब इनका जो फ्लो होता है वो भी क्या होता है, काफी ज्यादा पेल होगा और डेबिलिटेटिंग, पर्सन को बहुत ज्यादा वीक कर देगा, क्योंकि फेरम मेट जो रेमेडी है ये ज्यादातर अनीमिक पर्सन को दी जाती है, जिनमें या तो हीमोग्लोबिन कम होता है या फिर जिनमें ब्लड कम होता है, तो इनको, इनमें इनकी बॉडी ऑलरेडी बहुत ज्यादा डेबिलिटेटेड होती है, ठीक है। हीमरेजिक डायथेसिस देखिए यहाँ पे मेंशन किया गया है दैट ब्लड ब्राइट रेड होगा इसका, जो कि इजिली कोएगुलेट करता है, ठीक है। अगर कुछ भी खाता है तो उसका रिगर्जिटेशन हो जाता है माउथ में, कैनाइन हंगर, बहुत ज्यादा भूख लगती है, और कई बार ऐसा भी हो सकता है that extreme dislike of food, इसको बिल्कुल भी कुछ भी खाना पसंद ना हो, ठीक है। इसको इमीडिएटली आफ्टर ईटिंग वॉमिटिंग हो जाती है और इसको इतना ज्यादा एफर्ट आता है वॉमिटिंग का दैट इवन पर्सन जो है वो खाना खा रहा है डाइनिंग टेबल पे, वहां से इसको तुरंत वॉमिटिंग करने जाना होता है। एंड आगे क्या लिखा हुआ है, can sit down and eat again, ठीक है। तो पर्सन वॉमिटिंग करके आके उसके बाद दोबारा अपना खाना खा लेता है, ठीक है। Diarrhoea, undigested stool at night और वाइल ईटिंग और ड्रिंकिंग, ठीक है। तो कुछ भी खाने पीने से डायरिया हो जाती है जो कि पेनलेस होती है। कॉन्स्टिपेशन फ्रॉम इंटेस्टाइनल एटोनी, तो ऑब्वियसली कॉन्स्टिपेशन जो होता है वो इंटेस्टाइन की एटोनी की वजह से ही होता है। इनएफेक्चुअल अर्जिंग होगी, मतलब पर्सन को स्टूल पास करने का मन तो करता है बट उसमें कोई भी डिस्चार्ज नहीं आता या फिर बहुत कम आता है। Stool hard, difficult, followed by backache और cramping pain in rectum. Stool discharge होने के साथ पेन भी होता है, क्रैम्प लाइक, ठीक है। Always feels better by walking slowly about. ये इसका जो मोडालिटी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है दैट इसके पर्सन को धीरे धीरे आराम से चल के अच्छा लगता है, ठीक है। Cough only in the day time, इसको खांसी सिर्फ डे टाइम में आती है जिसमें ये लेट के इसको आराम मिल जाता है, ठीक है।
या फिर बाय ईटिंग, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको एआईपीजीटी पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है कि अगर कफ जो है वो एमिलियोरेट हो रहा है ईटिंग से, क्योंकि ज्यादातर खांसी जो आती है पेशेंट्स को उसमें एग्रेवेशन होता है खाना खाने से, ठीक है, तो आपको ये रेमेडी याद रखनी है, ठीक है। Dropsy after loss of vital fluids, अगर कोई पर्सन है उसमें ड्रॉप्सी इडिमा की प्रॉब्लम आ रही है लॉस ऑफ वाइटल फ्लूइड की वजह से, मतलब डिस्चार्ज बहुत ज्यादा डायरिया हो गया या फिर हिमरेज हो गया इस तरीके से, या फिर किसी ने क्विनीन का अब्यूज कर लिया, ठीक है, या फिर सप्रेस्ड इंटरमिटेंट फीवर वगैरह, उसकी वजह से अगर ड्रॉप्सी है तो हम इस रेमेडी को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, ठीक है। And these are the relationships of ferrum metallicum that you need to keep in mind. अब हम इसके एग्रेवेशन की बात करें तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, दैट स्पेशली रात को बैठने से और वाइल सिटिंग स्टिल इसकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है, लेकिन ये अगर स्लोली स्लोली चलता है तो इसके पर्सन को आराम मिलता है, ठीक है। So this is it about ferrum metallicum. ज्यादातर इससे एग्जामिनेशन में जो पूछा जाता है दैट इज द हीमरेज वाला पार्ट और इट्स वर्टाइगो, ठीक है। फेरम मेट का वर्टाइगो इंपॉर्टेंट है एंड आपको ये भी याद रखना है दैट ये रेमेडी जो है ये ज्यादातर किस लिए दी जाती है, जब एनीमिक होता है पर्सन तो उसको ये प्रिस्क्राइब की जाती है, ठीक है। So this is it about ferrum metallicum. If you are preparing for your examination, please do not forget to prepare the symptoms of vertigo या फिर इसके menses and also hemorrhagic diathesis या फिर hemorrhage, ठीक है। So this is it about Ferrum Met. I hope I have made you understand.